फ्रेंड, आज हम हमारी, हमारा जो चैप्टर था, chapter 4 Bepin Choudhary Lapse of Memory, ये हमारा कंप्लीट रीड हो चुका है। I hope you will understand this chapter. Today we do question answer of this chapter. Please look at page number 249। First question है, the author describe Bipin Babu as a serious and hard working man. यहाँ पे जो लेखक है उसने विपिन बाबू को एक सिंसियर और हार्ड वर्किंग मैन के रूप में दर्शाया है। What evidence can you find in the story to support this? आपको इसके बारे में क्या साक्ष्य इस स्टोरी में मिलते हैं कि वो बहुत ज़्यादा सीरियस और हार्ड वर्किंग मैन थे? आंसर देखें, Bipin Babu did not like spending time in idle chat. Bipin Babu को व्यर्थ की बातें करने में कोई, बातें करने में समय बिताना बिल्कुल पसंद नहीं था। ही प्रेफर्ड रीडिंग बुक्स, वो बुक्स पढ़ना पसंद करते थे। He worked in a responsible position in a big firm. वे एक बड़ी सी फर्म में एक रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे, जिम्मेदारी वाली पोजीशन पर थे। And never missed a day in office, और ऑफिस से कभी भी छुट्टी नहीं लेते थे। He worked sincerely and had the reputation of being a tireless conscientious worker and never used any intoxicants. जो वह सिंसियर होकर वर्क करते थे और उनकी जो रेपुटेशन थी ऑफिस में वो ऐसे व्यक्ति की थी जो कभी थकते नहीं हों और लगातार वर्क करते हों और जिसने कभी भी इंटॉक्सिकेंट्स मतलब जिसने कभी भी मादक पदार्थों का यूज़ नहीं किया हो। सेकेंड क्वेश्चन है, why did Bipin Babu change his mind about meeting Chunnilal? Bipin Babu ने चुन्नीलाल से मिलने के बाद अपना मन माइंड कैसे चेंज कर लिया? What was the result of this meeting, और इस मीटिंग का क्या रिजल्ट रहा? सबसे पहले तो जो विपिन बाबू थे वो मिलना ही नहीं चाहते थे चुन्नीलाल से। At first Bipin Babu did not want to meet Chunnilal. सर्वप्रथम तो विपिन बाबू चुन्नीलाल से मिलना नहीं चाहते थे। As he was fed up of Chunnilal repeated request for his help in getting him a job, क्योंकि वह उनकी चुन्नीलाल की जो रिक्वेस्ट थी, बार बार वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि उनको एक जॉब दिला दे, इस रिक्वेस्ट से वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे। Nevertheless he met him to confirm whether he had really gone on the Ranchi trip or not. केवल वह इस जानने के लिए उनसे मिले थे कि वह रांची कभी गए थे या नहीं। The meeting resulted with Chunnilal not only confirming his Ranchi trip, जब उन्होंने चुन्नीलाल से इस बारे में मीटिंग करी तो उसका रिजल्ट ये निकला कि ना उनकी जो रांची ट्रिप है उसके बारे में कंफर्मेशन हो गया, but also giving his details without absolute certainty, और उन्होंने जो डिटेल दी उसमें बिल्कुल भी गलत बात नहीं थी, बिल्कुल निश्चित बात उन्होंने कही। This worsened Bipin Babu anxiety, और इससे विपिन बाबू की जो चिंता थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। थर्ड क्वेश्चन है, Bipin Babu lost Consciousness at Hundru Falls. What do you think was the reason for this? Bipin Babu Hundru Falls पर जाकर अपने जो होश था वो खो बैठे और इसका रीज़न क्या था? Bipin Babu was very disturbed because he couldn't remember a single thing about the Ranchi visit which would signal a return of this memory. Bipin Babu बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गए क्योंकि वो रांची ट्रिप पर इसलिए गए थे ताकि उनकी याददाश्त वापस आ सके, लेकिन वहाँ जाने के बाद उनको कुछ भी याद नहीं आया। He visited Hundru Falls to see if he would remember. उन्होंने हुंड्रो फॉल की यात्रा की, वहाँ घूमने गए ताकि उन्हें याद आ जाए। समथिंग अबाउट हिज एक्सीडेंट, उनके एक्सीडेंट के बारे में। But having no recollection of to of the place, लेकिन उन्हें उस स्थान के बारे में कुछ भी याद नहीं आया। He must have become hopeless, वह बिल्कुल आशाहीन हो गए। And in his agitated state, और उनकी जो ये अवस्था थी उसमें, must have slipped and fallen on boulder and become unconscious by the impact. वह फिसल गए होंगे या गिर गए होंगे एक पत्थर के ऊपर और उनके चोट लगी होगी और उससे वो अपना होश खो बैठे, वो बेहोश हो गए। फोर्थ क्वेश्चन है, how do you think Bipin Babu reacted when he found out that Chunilal had tricked him? जब विपिन बाबू ने क्या विचार किया जब उनको मालूम पड़ा, कैसा रिएक्ट हुआ होगा उनका जब चुन्नीलाल की बात उन्हें मालूम पड़ गई कि चुन्नीलाल ने उनके साथ कोई ट्रिक आजमाई थी। Bipin Babu first of all must have felt very relieved, सबसे पहले तो उनको बहुत राहत महसूस हुई। टू लर्न, ये जानकर, that his memory and mental health was indeed fine, उनकी जो याददाश्त है और जो मानसिक स्वास्थ्य है वो बिल्कुल अच्छा है। And he had no cause for worry, और उनके लिए चिंता करने की कोई बात नहीं है। Finally Bipin Babu must surely have regretted, और विपिन बाबू को इस बात पर बहुत पछतावा भी हुआ होगा। His insensitive and unsympathetic behaviour towards an old friend, कि उन्होंने एक दोस्त के प्रति बहुत ज़्यादा असंवेदनशील और बिल्कुल क्रूरतापूर्ण जो व्यवहार किया था उस कारण। Who was in need and had asked for his help, जो कि उनके जो दोस्त था उनको उस वक्त मदद की आवश्यकता थी और वो उनसे मदद चाहता था, लेकिन विपिन बाबू ने उनकी मदद नहीं की, तो इससे उनको बहुत ज़्यादा पछतावा हुआ। आपको ये क्वेश्चन अपनी एच डब्ल्यू कॉपी में करने हैं। Thank you.